Welcome to Sanwariya craft. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप तक सभी वीडियो की नोटिफिकेशन पहुंचे।
radhe radhe, Sanwariya craft में आपका स्वागत है। फ्रेंड्स देखिए, आज हम सीखेंगे gopal ji की एक बहुत सुंदर सी प्यारी सी ड्रेस जिसे बनाना बहुत ही आसान है। आप ऑल साइज में जीरो से लेके दस नंबर तक आप कैसे बनाएं, ये मैंने रिटर्न पैटर्न के साथ आपको दूंगी। ये देखिए, मैंने रिटर्न पैटर्न तैयार किया है फ्रेंड्स, तो आप आसानी से जीरो और दस नंबर तक बहुत आसानी से इसे बना लेंगे। और ये देखिए, जो हमने चोली बनाई है इसके साथ कैप भी बनाई है, क्योंकि मैंने पहले भी अपनी वीडियो में इस टाइप की कैप और ये चोली बनाना बहुत पहले, दो तीन महीने पहले भी मैंने सिखाया है आपको। तो ये देखिए, हमने इसको बहुत आसानी से बनाया और बहुत सरल तरीके से। ये देखिए ऐसे, और मैं आपको उतार कर भी दिखाती हूँ। ये देखिए, यहाँ से हमने इसको नॉट लगाकर बांधा हुआ है और बहुत आसानी से, बहुत, ये देखिए, और सिर्फ इसमें हमने उल्टा उल्टा ही बनाया सारी ड्रेस को। ये देखिए ऐसे करके हमने ये चोली बनाई है इनकी, साथ में कैप है। और ये जो घेरा है gopal ji का, ये देखिए यहाँ पर बहुत अलग तरीके का ये घेरा बना है, ये देखिए ऐसे करके। तो फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप लोगों को भी मेरा काम करने का तरीका, वीडियो बनाने का तरीका ज़रूर पसंद आता होगा। अगर आप लोगों को मेरा काम पसंद आ रहा है और ये वीडियो आपको पसंद आ रही है, gopal ji की ड्रेस अच्छी लग रही है, तो प्लीज़ कमेंट में एक बार ज़रूर लिखिए radhe radhe, क्योंकि नाम ही प्रधान है, नाम की महिमा तो अपरंपार है। हम भी ये चाहते हैं कि आप लोग gopal ji को जब सुंदर सुंदर ड्रेसेस बनाएं तो साथ में आप परमात्मा का नाम भी लेते जाएं। अगर फ्रेंड्स आप लोगों को मेरा काम पसंद आता है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट में ज़रूर लिखिए radhe radhe. इंस्टाग्राम पर मेरा पेज है, उसे भी फॉलो कीजिए। तो आइए अपना वर्क स्टार्ट करते हैं। ये देखिए, ये हमारी वर्धमान की वूल है तीन कलर में, और ये हमारी सिलाई है दस नंबर की। तो देखिए, अब हम सबसे पहले ये जो हमारी लेमन कलर की वूल है, इससे हम फंदे डालेंगे दस नंबर की सिलाई पर ही। तो ये देखिए, फंदे डालने के लिए हम थोड़ा सा, क्योंकि हमें बीस फंदे ही डालने हैं तो हमें ज़्यादा रखने की वूल ज़रूरत नहीं है, ऐसे हम थोड़ा वूल ऐसे छोड़ देंगे और सिलाई को वूल के ऊपर ऐसे रखेंगे और यहाँ से इसको पकड़ के दो उंगलियों पर ऐसे घुमाकर हम ऐसे इसके अंदर डालेंगे और यहीं से फिर ये वाला वूल इसके ऊपर डाल देंगे और ये हमारा एक फंदा हो गया। और इसी तरीके से हम फिर से घुमाएंगे, ऐसे डालेंगे और ये हमारा दूसरा फंदा हो गया। देखिए, आप लूज़ लूज़ मतलब कि ढीले ढीले हाथों से ही ये फंदे थोड़ा लूज़ ही बनाएं। तो ये तीसरा फंदा और ये चौथा फंदा। इसी तरीके से हम इसके अंदर सिलाई के अंदर बीस फंदे कंप्लीट करके दिखाती हूँ। ये देखिए, हमने यहाँ पर बीस फंदे कंप्लीट कर लिए और अब हम ये जो हमारा लंबा वाला वूल है, ये ये देखिए ऐसे और इसको हम ऐसे, ये सिलाई को ऐसे करके डालेंगे और यहाँ पर ये जो हमारा लंबा वाला वूल है इससे हम ऐसे करके सिलाई के ऊपर घुमा के पीछे से ऐसे निकाल देंगे, तो ये हमारा उल्टा फंदा होता है। और फिर से हम ये देखिए ऐसे करके पूरी सिलाई ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाते हुए इसको हम कंप्लीट करेंगे। तो बहुत आसानी से आप लोग बना लेंगे, बहुत इजी है फ्रेंड्स इसको बनाना। तो ये देखिए हम पूरी सिलाई को ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाएंगे, ऐसे करके। हमें एक भी फंदा मिस नहीं करना यहाँ से, सभी फंदों को ऐसे ही पूरी सिलाई हम उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे करके। ये देखिए लास्ट तक हम जितने भी हमारे ये बीस फंदे हैं हम इनको सभी को उल्टा उल्टा बनाकर ये ये हमारी एक सिलाई कंप्लीट हो गई है। तो ये देखिए अब हमारा वर्क इस टाइप का है और ये हमारी राइट साइड है। और अब अपने वर्क को हम ऐसे यहाँ पर टर्न करेंगे ऐसे करके। ये हमने टर्न किया और टर्न करने के बाद फ्रेंड्स ये देखिए अब हम इसमें दूसरा कलर लगाएंगे। ये देखिए तो हम यहाँ पर अभी ये जो हमने ग्रीन कलर है हमारा, इसको हम यहाँ पर स्टार्ट करेंगे बनाना। तो जब भी हमारा कोई नया कलर लगेगा इसमें तो इसको हम बैक साइड से, क्योंकि राइट साइड हमारी इस साइड से है, एक सिलाई हमने बनाकर फिर अब हम इसको यहाँ पर ये देखिए ऐसे कर लेंगे और यहीं से ये वूल भी हम ऐसे हाथ में, ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ, बड़े आराम से बनाएंगे आप। ऐसे कर लिया और ये वूल भी हम इस ऐसे अंगूठे से दबाते हुए ये हम ऐसे निकाल लेंगे। तो ये हमारा एक फंदा और बन गया। और ये जो येलो कलर का है इसको हम थोड़ा ऐसे टाइट कर देंगे इस तरीके से। तो देखिए फिर से हम यहाँ पर दूसरा फंदा बनाएंगे, ये तीसरा फंदा बनाएंगे, ये चौथा, पांचवा, छठा, सातवां, आठवां, आठ, ये नौ, दस और ये ग्यारह, बारह। ये देखिए हमने बारह बनाए, फिर ये तेरह और ये चौदह। ये हमने चौदह फंदे हमने ऐसे बना लिए और जो स्टार्टिंग के हमारे छः फंदे हैं इनको अभी हम ऐसे ही छोड़ देंगे। तो ये देखिए अपने वर्क को अब हम ऐसे टर्न कर लेंगे, ऐसे घुमा लेंगे। अभी हमने इनको नहीं बनाया। और फिर से हम यहाँ पर इस वूल को हम ऐसे आगे लेकर आएंगे और ये जो हमारा ग्रीन वाला फंदा इसको हम बनाना शुरू करेंगे उल्टा उल्टा ही। तो ये एक फंदा बनाया, दूसरा, और ये जितने भी हमारे फंदे हैं ये देखिए सबको हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बना लेंगे ऐसे करके।
ये देखिए, हम पूरी सिलाई हमने ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाते हुए इसको कंप्लीट करना है, ऐसे करके। ये देखिए हम लास्ट में आ गए, ये ऐसे यहाँ पर, और एक फंदा अभी हमारा और है तो इसको भी हम ऐसे ही बना लेंगे। ये देखिए ऐसे करके। और फ्रेंड्स यहाँ पर ये देखिए आपको धागों को लॉक अच्छे से करना है, यहाँ पर इनको बिल्कुल भी ढीला नहीं छोड़ना, ऐसे करके। तो ये देखिए अब हम अपने वर्क को ऐसे टर्न कर लेंगे, ऐसे घुमा लेंगे, ऐसे करके। तो ये देखिए हमारा वर्क। फ्रेंड्स मैं आपको बताना भूल गई, ये जो हमारा वूल है इसको भी हम बीच में ही ये देखिए अच्छे से हमें टाइट करना है इसको, और जब भी हमें बनाना है तो उल्टा उल्टा ही बनाना है। तो ये देखिए पहला फंदा हम ऐसे उतार लेते हैं और उसके बाद हम फिर से इसको बनाएंगे। हमें बनाना है इसको ग्रीन कलर से ही बनाना है, बिल्कुल भी हमें चेंज नहीं करना अभी। तो ये देखिए एक बार ये जो हमारा निकल रहा है वूल, इसको हम ऐसे घुमा लेंगे। तो घूमने से ये होगा, ये यहाँ पर अच्छे से लॉक हो जाएगा। ये देखिए यहाँ पर ये हमने दूसरा फंदा ग्रीन से बनाया। ये देखिए ऐसे करके हम सभी फंदे ऐसे ही, ये जितने ग्रीन के हैं हम सबको इनको उल्टा उल्टा ही बनाएंगे ऐसे। ये हमने उल्टा उल्टा बना रहे हैं फ्रेंड्स। ये हमारी बैक साइड है, आप ध्यान से नोटिस कीजिए। तो ये देखिए अब हम यहाँ पर ये हमने छह फंदे बिना बने छोड़े थे, इस बार हम एक फंदा यहाँ पर बना लेंगे। तो हमारे सिर्फ ये पांच फंदे रहे और हम अपनी सिलाई को अब फिर से ऐसे घुमा लेंगे। ये अपने वर्क को ऐसे ऐसे घुमा लिया हमने और अब वूल को भी हम ऐसे आगे ही कर लेंगे। और यहाँ पर देखिए अब हम फिर से यहाँ पर इनको बनाना शुरू करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर भी हम ये जो पहला फंदा है इसको हम ऐसे ही उतार लेंगे और यहाँ पर इसको इन सबको हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाएंगे ऐसे करके। ये देखिए तो ये हमारा वर्क देखने में कुछ इस टाइप का बन गया। अब हमें ये देखिए अपने वर्क को ऐसे हम घुमा लेंगे और यहाँ पर अब हम ये जो हमारा कलर है इसको अब हम लेमन से बनाएंगे। तो उसके लिए देखिए एक बार हम यहाँ पर ऐसे बल डाल लेंगे। तो बल डालने से होगा ये आपस में ये धागे एक दूसरे से क्रॉस करते हुए उलझेंगे नहीं, थोड़ा यहाँ पर एक दूसरे के साथ लॉक हो जाएंगे। तो ये देखिए ग्रीन को हमने ऐसे ही पकड़ लिया और अब हम लेमन से, और पहला फंदा अब हम लेमन से बना रहे हैं। अगर सेम कलर में होता है तो हम सेम ऐसे उतार लेते हैं बिना बना, लेकिन दूसरे कलर लगाने के लिए हमें यहाँ पर इसे बनाना ही पड़ेगा। तो देखिए सारे फंदे हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाते जाएंगे। अब हमें एक भी फंदा नहीं छोड़ना है फ्रेंड्स, ध्यान से आपको बिल्कुल लास्ट तक ये रो कंप्लीट करनी है ऐसे ही। तो मैं ये कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने ऐसे उल्टा बना लिया। अब अपने वर्क को ऐसे हम टर्न कर लेंगे। तो ये देखिए हमारी ये राइट साइड है। तो यहाँ पर भी हमारे ये जितने फंदे हैं इनको हम ऐसे ही उल्टा उल्टा बनाएंगे। तो मैंने आपको बता ही रखा, पहला फंदा जब भी सेम कलर से हम बना रहे हैं तो यहाँ पर हमने ऐसे ही उतार लेना है और वूल को आगे करके हम इसको उल्टा उल्टा ही कंप्लीट करके मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमने उल्टा उल्टा बनाते हुए ऐसे बना लिया। अब अपने वर्क को हम ऐसे पलट लेंगे। तो ये हमारी बैक साइड है। तो बैक साइड जब भी हम बैक साइड में मतलब कि कोई नया कलर लगाएंगे तो हमें बैक साइड से ही लगाना है, इसको आप नोट करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर ये जो पहला फंदा है इसको अब हम पिंक से ही बनाएंगे, ऐसे करके ऐसे। और ये देखिए मैं आपको बताती हूँ, ये जो हम जब भी कोई कलर लगाएंगे तो इसको हमें लॉक जरूर करना है यहाँ पर। तो क्रीम को भी थोड़ा हम ऐसे टाइट कर देंगे और इसको घुमाते हुए ऐसे आप घुमा लीजिए ऐसे करके। और ये हम दूसरा फंदा फिर से हम एक बार और घुमा लेंगे इसको, तो ये अच्छे से यहाँ पर लॉक हो जाएगा। तो ये देखिए तीसरा फंदा फिर से एक बार और घुमा लेते हैं। जब भी आप कोई नया कलर लगाएं तो उसके सिरे को आप इस तरीके से लॉक कर दीजिए। तो ये देखिए हम सारे फंदे उल्टे उल्टे ही बना रहे हैं। तो ये देखिए हमने जितने फंदे हमने यहाँ पर ग्रीन से बनाए थे सेम उतने ही फंदे हमें यहाँ पर पिंक से बनाने हैं। तो ये देखिए हम यहाँ लास्ट में हमने छः फंदे बिना बने छोड़े थे फ्रेंड्स जब हमने बनाया था। तो ये देखिए अब भी हम छः फंदे ही बिना बने यहाँ पर छोड़ देंगे। तो ये छः फंदे जब हमारे रह जाएंगे तो इसको हम ऐसे टर्न कर लेंगे, वूल को हम ऐसे आगे कर लेंगे, क्योंकि हमारे टोटल बीस फंदे थे, छः हमने नहीं बनाए तो चौदह फंदे हमने बनाए थे। तो चौदह फंदे ही हम बनाकर ऐसे अपने वर्क को, और अब हम यहाँ पर ये जो पहला फंदा इसको ऐसे ही उतारेंगे और यहाँ पर सभी फंदे हम उल्टे उल्टे बनाएंगे ऐसे लास्ट तक जितने भी हमारे हैं इनको सबको हम ऐसे ही उल्टा उल्टा ही बनाकर बनाएंगे। ये देखिए मैं जल्दी जल्दी बनाकर कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। यहाँ पर ये देखिए ये बन गया। फिर से हम अपनी सिलाई को ऐसे पलट लेंगे वर्क को, और यहाँ से अब हम फिर से उल्टा ही बनाएंगे। तो पहला फंदा हमेशा हम उतार लेते हैं क्योंकि सेम कलर से जब बनाते हैं तभी हमें इसको ऐसे उतारना है। और फिर से हम ये सारे फंदे ऐसे ही उल्टे उल्टे बनाएंगे ऐसे करके।
सॉरी, ये सभी फंदे ये देखिए हमारे उल्टे उल्टे ही बन रहे हैं यहाँ पर ऐसे। तो ये चौदह फंदे हम यहाँ पर बना लेंगे। ये देखिए चौदह फंदे बन गए। अब हमें क्या करना है, जब हम इसे बिल्कुल लास्ट में पहुँचेंगे, क्योंकि ये हमारी ये देखिए ऐसी, तो यहाँ पर अब की बार हमें चौदह ना बनाकर हमें पंद्रह बनाने, तो एक फंदा हम यहाँ से और बना लेंगे, इसी सिलाई में बनाना है। और फिर उसके बाद यहीं से हमें ऐसे वापस टर्न कर लेंगे, मोड़ लेंगे अपने वर्क को ऐसे करके। और फिर से हम यहाँ पर पहला फंदा ऐसे ही बिना बना उतारेंगे, वूल को हमने आगे कर लिया है। और यहाँ से हम सारे फंदे जितने भी हैं हमें हमारे फंदे, इनको हम पिंक कलर से ही बनाएंगे। ये देखिए ये अब हमारे ये सिलाई भी हम, क्योंकि हर बार हम आगे और पीछे से बना हम उल्टा उल्टा रहे हैं, बहुत आसानी से बन जाएगा फ्रेंड्स। ये देखिए ऐसे करके, तो ये अभी हमारा वर्क देखने में कुछ इस टाइप का है। और अब हम फिर से यहाँ से ऐसे करके अपनी सिलाई को मोड़ लेंगे। तो ये देखिए हम फिर से बैक साइड में आ गए हैं यहाँ पर। और ये जब हम बैक साइड में यहाँ पर आए हैं तो अब हमें फिर से ये देखिए ये जो हमारा लेमन कलर है इसको इससे वर्क करना, तो उसके लिए एक दो बार हम यहाँ से ऐसे वूल को पिंक में से क्रॉस कर लेंगे ऐसे करके। ये हमने यहाँ पर अच्छे से क्रॉस कर लिया है। अब हम लेमन कलर से वर्क करेंगे। तो जब भी हम कोई नया कलर लगाते हैं तो पहला फंदा हमें बनाना ही होता है। तो ये देखिए मैं यहाँ पर उल्टा उल्टा ही बना रही हूँ, क्योंकि जब भी हम बैक साइड में आएंगे तभी हमें कलर चेंज करना है, अदरवाइज हमें चेंज नहीं करना है कलर, ये आपको ध्यान देना पड़ेगा। तो ये देखिए मैंने पहला फंदा उल्टा बनाया और दूसरा फंदा इसी तरीके से ये पूरी सिलाई मैं ऐसे ही यहाँ पर भी उल्टी बनाऊंगी लेमन से, और ये वाली भी उल्टी बनाकर आपको दिखाती हूँ। तो ऐसे ही उल्टा उल्टा हम बनाएंगे, इसमें कुछ भी चेंज नहीं करना। तो दो सिलाई मैं ऐसे ही उल्टा उल्टा लेमन कलर से बनाकर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए अभी तक हमारा ये फंदा इस टाइप से, ये हमारा वर्क इस टाइप का हो गया। और अब अपने वर्क को हम ऐसे टर्न करेंगे और टर्न करने के बाद ये देखिए अब हम फिर से यहाँ पर ग्रीन कलर लगा लेंगे। तो ये देखिए मैंने आपको ग्रीन कलर बनाने का तरीका बता ही दिया है। ऐसे करके वूल में से एक बार हम सभी में से ऐसे घुमा लेंगे और अब हम यहाँ पर ये देखिए ऐसे करके यहाँ पर ग्रीन कलर लगा लेंगे ऐसे। ये हमने पहला फंदा ग्रीन से बना लिया और यहाँ पर भी हम फिर से ग्रीन से बना लेंगे यहाँ पर सारे फंदे, क्योंकि मैंने आपको बताया ही है कि हमारे ये जो चौदह फंदे हैं यहाँ पर हमें ग्रीन से ही बनाने हैं। तो ये मैं पहले भी आपको बनाकर फ्रेंड्स दिखा चुकी हूँ। सेम उसी तरीके से हमें इसको बनाना है, यहाँ पे कोई भी चेंज नहीं करना है। ये देखिए तीन और तीन छः, छः बज के चौदह हमने बना ली और अपने वर्क को हम ऐसे यहाँ पर टर्न कर देंगे ऐसे करके। और यहाँ से ऐसे पहला फंदा ऐसे ही उतारेंगे और यहाँ पर फिर से हम सारे फंदे उल्टे उल्टे बना देंगे। तो जैसे ये मैंने ग्रीन बनाया, ये देखिए बड़ी आसानी से ये राउंड शेप हमारी बनती जा रही है और कितनी सुंदर लग रही है। तो ये देखिए मैं एक चीज़ आप लोगों को बताना भूल गई थी कि जब भी हम, क्योंकि बनाते तो हम इसको देखिए ये हमारी क्रीम कलर से हमने वर्क किया है और पहला फंदा हमने उतारा और ये सभी फंदों को हम जैसे उल्टा उल्टा उतारते हैं ऐसे करके। तो मैं लास्ट में बताती हूँ कि आप लोग क्या कर सकते हैं। ये देखिए ये जो किनारी है यहाँ पर, इसके लिए मुझे बताना है आपको। तो जब भी हम इस ड्रेस की किनारी बनाएंगे तो हमें लास्ट वाला जो हमारा फंदा है उसको हम सीधा ही बनाएंगे, उससे हमारी किनारी बहुत अच्छे से सफाई से बनेगी फ्रेंड्स। यहाँ पर ये देखिए जैसे ही हम लास्ट में है, जो लास्ट वाला फंदा है सिर्फ हमें उसी को उसी में सीधा बनाना है और सभी फंदे हमें उल्टे उल्टे बनाने हैं। तो ये देखिए लास्ट वाला जो फंदा है इसको हम ऐसे ही सीधा बना लेंगे। तो सीधा बनाने से होगा ये, ये देखिए यहाँ से हमारी जो रो है ये कितनी ऐसे चेन स्टिच की तरह आ रही है। अगर हम ये नहीं बनाएंगे, क्योंकि मैं भी स्टार्टिंग में आपको बताना भूल गई, तो ये देखिए यहाँ पर थोड़ा चेंज आता है ऐसे। और जब भी मैंने ये फंदा सीधा बनाया तो ऐसे चेन स्टिच आती है। तो आप भी यहाँ पर सीधा फंदा ही बनाइए। और अभी मेरे को यहाँ पिंक से एक रो मुझे और बनानी है तो मैं कंप्लीट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए हमारा घेरा कंप्लीट हो गया। और मैंने जो इसकी यहाँ से लेंथ अगर हम नापते हैं ऐसे करके इसको पूरा लेंथ नापेंगे तो ये हमारी 22 इंच के आसपास है। तो ये देखिए हमने पिंक भी यहाँ पर कंप्लीट कर लिया, क्योंकि यहाँ ग्रीन है तो मैंने यहाँ पर पिंक से कंप्लीट किया है। तो ये देखिए अब हम इसको बंद कर देंगे। तो बंद करने के लिए ये जो स्टार्टिंग के दो फंदे हैं हम इनको उल्टा ही बनाएंगे ऐसे करके। फिर इस फंदे को हम ऐसे डाल देंगे तो ये बंद हो जाएगा, लॉक हो जाएंगे। ये देखिए ऐसे करके फिर से हम दो का एक कर देंगे, इस वाले फंदे को इसमें डाल देंगे। तो इसी तरीके से मैं इसको पूरा यहाँ पर ये देखिए ऐसे बंद हो जाएगा। तो मैं कंप्लीट करके यहाँ तक आपको दिखाती हूँ। ये देखिए लास्ट का फंदा हमारा बचा है, इसको मैंने यहाँ पर ऐसे बड़ा कर लिया है, ऐसे धागा निकाल कर इसी में से हम यहाँ से ये वूल निकाल कर इसको नॉट लगाकर कट कर देंगे। ये जितनी भी हमारी वूल है इनको हम ऐसे ही कट कर देंगे यहाँ से भी, ये देखिए, और इनको हम अंदर की तरफ एडजस्ट कर देंगे। चाहे आप सुई से कीजिए इसको या क्रोशिया हुक से, किसी भी चीज़ से इनको अंदर की तरफ ऐसे हम सेट कर देंगे। तो ये देखिए हमारा जो वर्क है वो देखने में बहुत अच्छा लग रहा है। ये देखिए ऐसे करके तो ये हमारा घेरा तैयार है। तो मैं आपको बताती हूँ कि आपको ऑल साइज में कैसे बनाना है। तो ये देखिए मैं मेजरमेंट के साथ आपको बताती हूँ। यहाँ पर ये देखिए कितने फंदे और कैसे बनाना है। ये देखिए बनाने का तरीका मैंने आपको बता ही दिया। ये देखिए हमें जीरो के लिए चौदह फंदे लेने, एक चौदह फंदे लेने हैं। और जैसे मैंने स्टार्टिंग में इसमें यहाँ देखिए ये मैंने आपको छः फंदे का पैटर्न बताया था। छः फंदे हमें छोड़कर फिर हमें एक सिलाई बनानी है और दूसरी सिलाई पर फिर से हमें एक फंदा और बढ़ा लेना है, यानी कि इधर के साइड जो हमारा एक फंदा था इस साइड का हमने एक फंदा और बना लेना, यानी कि पाँच, एक दूसरी सिलाई में हमारे पांच फंदे रह जाएंगे और पहली में हमारे छः होंगे। तो यहाँ का भी मैं आपको बताती हूँ। इस तरीके से जीरो में आपके तीन से स्टार्टिंग कीजिए, तीन से स्टार्टिंग कीजिए। और यहाँ पर इंच मैं बता देती हूँ, जैसे मैंने इंच आपको घेरे में बताया यहाँ पर ये मैं बताती हूँ आपको सोलह से अठारह। इसी तरीके से एक में हम सोलह फंदे डालेंगे और चार हम ऊपर रख सकते हैं और अठारह या उन्नीस इंच हम बना सकते हैं। दो नंबर के लिए अठारह फंदे लेंगे, पांच फंदे से हम डिजाइन बनाएंगे और उन्नीस या बीस इंच आप ले सकते हैं। तीन नंबर के लिए देखिए मैंने बीस फंदे डाले थे और यहाँ पर मैंने छह फंदे से स्टार्टिंग की है, तो आप तीन, चार और पाँच के लिए छह फंदे से ही स्टार्टिंग कर सकते हैं, लेकिन आपको यहाँ पर इंचेस बढ़ाने पड़ेंगे, बीस से बाईस, बाईस से चौबीस, चौबीस से छब्बीस। ये आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फ्रेंड्स। यहाँ पर मैंने फंदे रखे हुए हैं और यहाँ पर मैंने डिजाइनिंग के फंदे हमें कितने लेने हैं और ये मैंने लेंथ बना बताई है आपको कि आप कितना बना सकते हैं। ये ये देखिए आप अच्छे से आप समझ गए होंगे। ऑल साइज के लिए यानी कि जीरो से लेके दस नंबर तक आप आसानी से फ्रेंड्स बना लेंगे। तो इस तरीके से हमारा ये घेरा कंप्लीट हुआ। अब हम चोली बनाएंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमने यहाँ पर टोटल फोर्टी फोर फंदे डालकर मैंने यहाँ पर ये धारियाँ गिन लीजिए। यहाँ पर एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, ये छः मैंने धारियाँ बना ली। और अगर आपको बिल्कुल बहुत ज़्यादा फिटिंग की अच्छी लगती है चोली तो यहाँ पर एक रो आप कम कर सकते हैं। तो ये देखिए अब हम इसको डिवाइड करना है। कैसे डिवाइड करेंगे, ये फोर्टी फोर फंदे हैं हमारे पास, तो हम ऐसे ही यहाँ पर ये देखिए पहला फंदा हमने उल्टा उतारा, ये सॉरी पहला फंदा हम ऐसे ही दो को एक करेंगे, तो ये देखिए दो का एक हो गया। फिर से इस वाले फंदे को हम इसमें डाल देंगे और यहाँ पर फिर से दो का एक कर देंगे, तो दो फंदे हो गए। ये तीन, इसी तरह से हम इनको लॉक करेंगे ऐसे करके, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, ये बारह, ये तेरह फंदे हमारे यहाँ लॉक हो गए और ये चौदह, ये देखिए ये हमारे चौदह फंदे यहाँ पर ऐसे बंद हो गए हैं। उसके बाद हमें बीच में लेने सोलह फंदे, तो एक फंदा तो हमारा ये है, दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, ये सोलह। ये सोलह फंदे हमारे हो गए हैं। उसके बाद हमें ये जो चौदह फंदे हैं हमारे, इनको भी हमें, ये देखिए अब हमें चौदह के बाद दो को एक कर देना है। यहाँ पर ये दो का एक कर दिया, फिर से इसको डाल लेंगे हम ऐसे ही, और यहाँ पर भी इसको दो का एक कर देंगे। तो देखिए ये जितने भी हमारे चौदह के फंदे हैं ये पूरे ऐसे ही हम इनको बंद करके मैं कट करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए यहाँ पर हमने ये चौदह फंदे लॉक कर दिए और यहाँ पर हमारे पास ये सोलह फंदे हैं। अब इसको हमें ऐसे टर्न करना है और टर्न करने के बाद यहाँ पर ये देखिए जैसे हमने यहाँ ड्रेस के घेरे में लगाया था पिंक कलर और ग्रीन कलर, तो मैं यहाँ पर अगर आपके विग्रह तीन नंबर से थोड़े छोटे हैं तो आप छः बना सकते हैं, मैं आपको मेजरमेंट के साथ बताऊंगी। तो ये देखिए अब यहाँ पर हम पिंक कलर ही जैसे हमने ड्रेस में लगाया हुआ है इसी तरीके से हम इसको लगा देंगे। तो ये एक फंदा हो गया हमारा और ये यहाँ से पकड़ के हम इनको भी ऐसे ही बना लेंगे ताकि ये हमारा यहाँ से वूल लॉक हो जाए ऐसे करके। तो ये बस अच्छे से यहाँ सेट हो जाएगी। ये देखिए ऐसे करके ये वूल निकलेगी भी नहीं। और यहाँ से हम सभी फंदे ऐसे ही उल्टे उल्टे बना लेंगे। तो ये देखिए मैं यहाँ पर बारी बारी से जैसे मैंने ड्रेस में बनाया है, दो दो सिलाइयाँ पिंक से, दो ग्रीन से और एक बीच में हमने क्रीम ये लेमन कलर बनाया, तो इस तरीके से भी बना सकते हैं। और आप चाहें तो सिर्फ एक सिंगल कलर भी लगाकर इसको बना सकते हैं, लेकिन मैं ये चाह रही हूँ कि इसको मैं आपको कंप्लीट करके ही दिखाऊं। कि फ्रेंड्स जैसे हमने ड्रेस में बनाई है धारियाँ, उसी तरीके से हमने इसमें भी धारियाँ बना ली। और टोटल धारियाँ हमारी जो हैं दो, दो, चार, छः, ये दो मिलाकर छः हो गई और ये हमारी सात। तो सात हमारी कंप्लीट होने के बाद आप यहाँ पर इस सिलाई में इनको सबको जैसे हमने लॉक किया है, इनको बंद किया है, ऐसे आप कर सकते हैं या फिर इस तरीके से भी कर सकते हैं। फ्रेंड्स देखिए अब हमारे ये जो सोलह हैं हमारे फंदे, हम इनको जैसे बना रहे हैं उल्टा उल्टा ऐसे ही हम इनको बना लेंगे। तो ये देखिए हम तीन, चार, पाँच, छः, सात, ये आठ, यानी कि आठ हमारे इधर हो गए, आठ इधर हो गए। और अब इनको हम ऐसे कर लेंगे, ऐसे करके। तो ये देखिए इसके बाद हम इनको ऐसे भी कर सकते हैं। तीसरी सिलाई लेकर हम ऐसे इनको ऐसे ही उल्टा बनाएंगे, हम इनको फंदों को ऐसे करके। ये देखिए दो का मैंने एक कर लिया ऐसे करके, और यहाँ से फिर से हम ये वाले दो फंदे इनको हम दो का एक कर लेंगे ऐसे, और यहाँ पर फिर से ये एक है इसको इसके ऊपर से निकाल देंगे तो ये हमारे फंदे बंद होते जाएंगे। ये बड़ी सफाई से बंद होते हैं फ्रेंड्स। इनको भी अब ढीले ढीले हाथ से यानी कि लूज ही इनको बंद करें ऐसे करके, और फिर ये जो एक सिलाई है इसका एक फंदा हम ऐसे निकाल देंगे। फिर से देखिए फ्रेंड्स, हम जैसे उल्टा फंदा बनाते हैं तो दोनों में से एक एक ले लिया हमने, ऐसे दो का एक कर दिया। और फिर ये जो हमारा पहला वाला फंदा है इसको हम इसके ऊपर से ऐसे गिरा देंगे। तो ये देखिए हमारी सफाई से सारे फंदे बंद हो जाएंगे। तो मैं बंद करके आपको दिखाती हूँ। ये देखिए लास्ट में हमारा फंदा, इसको भी हमने बड़ा कर लिया ऐसे, और इसमें से वूल हमने वूल निकाल कर इसको ऐसे हम यहाँ पर कट कर देंगे। ये देखिए तो इसे बड़ी सफाई से यहाँ पर बंद हो जाता है। तो देखिए स्टिच लगाते हैं तो थोड़ा सा यहाँ से अजीब सा लगता है। तो इस तरीके से मैंने इसको यहाँ पे कंप्लीट किया और इसको मैं यहाँ पर कट कर दूँगी। देखिए फ्रेंड्स यहाँ से हमने कट करके मैंने इसमें नीडल डाल दी है, और मैंने इसलिए डाली है क्योंकि अगर इसको हम ऐसे ही छोड़ते हैं तो gopal ji के सिर पर ऐसे लटका रहेगा, धागा बाहर की तरफ भी आ जाता है। लेकिन अच्छा ये होगा आप ऐसे नीडल में धागा डाल के और इसको ऐसे यहाँ पर पीछे की तरफ कर दें ऐसे। तो इससे ये होगा कि आराम से सही से ये हमारा जो धागा है ये पीछे की तरफ चला जाएगा और टाइटनेस भी नहीं होगी। और यहाँ से इसको हम कट लगा देंगे ऐसे करके। तो ये देखिए हमारी जो gopal ji की कैप है ऐसे तैयार हो जाएगी। तो ये देखिए मैंने ये टोपी आपको पहले भी, बहुत पहले भी मैंने बनानी सिखाई थी, ये इस टाइप की कैप। और ये देखिए हमारे gopal ji की बड़ी अच्छी सी कैप। अब मैं आपको बताती हूँ कि आप इसे ऑल साइज में चोली और ये कैप कैसे बना सकते हैं। तो ये देखिए मैंने मेजरमेंट लिख कर रखा हुआ है फ्रेंड्स। आप जीरो नंबर के लिए अट्ठाईस फंदे डालिए, फिर उनको तीन भागों में हम डिवाइड करते हैं, नौ नौ दोनों साइडों में, बीच में दस। और उसके बाद ये चार तो हमने, जैसे मैंने धारियां आपको बताई हैं, ये वाली ये धारियां चार का मतलब ये है कि ये जो फर्स्ट रो है ये मैंने धारियां बताई है और सिलाइयां हो गई हमारी आठ। तो इसी तरीके से ये देखिए मैंने दो के लिए चालीस, तेरह, चौदह, तेरह, फिर छः हम धारियां बना सकते हैं और बारह हम टोटल सिलाई, क्योंकि एक धारी में दो सिलाई होती हैं। तो ये देखिए आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मैंने जीरो से लेकर दस नंबर तक बड़ी आसानी से आप बना लेंगे इस मेजरमेंट के साथ। तो ये देखिए हमने ये दोनों चीज़ें कंप्लीट कर ली। अब मैं आगे दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स यहाँ पर हम अब डोरी डालेंगे। चाहें तो आप चेन स्टिच बनाकर भी डाल सकते हैं, लेकिन चेन स्टिच जब हम बनाकर इसके अंदर डालेंगे तो थोड़ा सा हमारा खिसकना मुश्किल हो जाएगा इसके लिए। तो ये देखिए हम यहाँ पर इस टाइप से ये नीडल में मैंने वूल डाल ली है ऐसे करके, और अब हम इस साइड से नहीं, हम इस साइड से इसको डालेंगे। तो इसको ऐसे करके और यहाँ पर हम डालने का तरीका हमारा होगा, हम ये देखिए ऐसे डालेंगे, फिर हम एक को छोड़ देंगे, एक एक धारी हमें छोड़ते जाना है और ऐसे करके आप एक एक या दो दो जो भी आपको ठीक लगता है आप उस तरीके से इसको कर सकते हैं। तो ये देखिए मैं एक एक धारी छोड़कर इसको ऐसे यहाँ पर बिल्कुल यहाँ से किनारे किनारे से हमें ऐसे ही इसे कंप्लीट करते जाना है, ऐसे करके बड़ी आसानी से ये देखिए ऐसे खिसक जाता है। और ये पूरा राउंड मैं ऐसे ही निकाल कर आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इस साइड भी हमने निकाल कर इसको यहाँ पर नॉट लगा दिया, और ये जो वूल निकली हुई है जहाँ से हमने स्टार्टिंग की थी उसको भी आप ऐसे ही पीछे की तरफ यहाँ पर ऐसे करके आप हम इनको इसको छुपा देंगे ऐसे नीडल में से डाल के, और यहाँ से ऐसे कट कर देंगे। तो ये देखिए अच्छे से हमारा यहाँ पर भी सेट हो जाएगा। और ये देखिए यहाँ पर हमने ऐसे चोली में हम थोड़ा सा यहाँ पर भी स्टिच लगा देंगे, जिससे पहनाने में बहुत आसानी होगी। तो स्टिच लगाकर मैं दिखाती हूँ। ये देखिए इसको हम ऐसे एक के ऊपर एक ऐसे रखेंगे, ये देखिए ऐसे करके, और यहाँ से भी हम इसको स्टिच लगा देंगे ऐसे करके। फ्रेंड्स इससे पहनाना उतारना बहुत आसान हो जाएगा ऐसे करके। ये देखिए अब हम गोपाल जी को पहनाएंगे। ये फ्रेंड्स अब हम गोपाल जी को पहनाएंगे। आज देखिए हमने ये ड्रेस पहनाई हुई थी, ये भी हमने अपने चैनल पर बनाकर दिखाई हुई है। तो ये देखिए यहाँ पर ऐसे गले में से डालेंगे, ये गोपाल जी की कैप हो गई, और यहाँ से ये जो दोनों पट्टियाँ हैं इनको हम ऐसे नीचे की तरफ कर देंगे। ये देखिए पीछे से भी मैं आपको दिखाती हूँ ऐसे करके। और ये जो घेरा है, ये देखिए ये जो घेरा है इसको हम ऐसे यहाँ नीचे की तरफ से ये देखिए ऐसे करके ऐसे डालेंगे यहाँ से, और यहाँ से पीछे से ये जो हमने दोनों डोरियाँ बनाई हुई हैं इनको हम अच्छे से यहाँ पर ऐसे नॉट लगा देंगे ऐसे करके। ये देखिए ऐसे करके मैं एंगल थोड़ा चेंज करती हूँ कैमरे का। ये देखिए हम पीछे से ये जो हमारी दोनों डोरियाँ हैं गोपाल जी की, इनको हम अच्छे से ऐसे टाइट करके बांध देंगे और इनको पीछे की तरफ ही हम छुपा देंगे ऐसे। ये देखिए मैं पीछे से भी आपको दिखाती हूँ ये जो ड्रेस है, ये देखिए कितनी सुंदर लग रही है हमारे गोपाल जी की, और फिटिंग भी बहुत अच्छी आई है फ्रेंड्स। ये देखिए ऐसे करके जब हम सिंहासन पर बैठाएंगे इनको पीछे की तरफ से जब ये ऐसे उठ जाएगी, आप चाहें तो इसको आगे की तरफ भी कर सकते हैं फ्रेंड्स, ये आपकी अपनी मर्जी है, मर्जी है। और ये पीछे से जब हम सिंहासन पर बैठाएंगे गोपाल जी को तो ये ड्रेस हमारे गोपाल जी की बहुत ही सुंदर लगेगी, बहुत प्यारी लगेगी। फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है आप लोगों को मेरा काम करने का तरीका, गोपाल जी को रिझाने का तरीका, वीडियो बनाने का तरीका ज़रूर पसंद आ रहा होगा। अगर आप लोगों को हमारा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ आप लोग मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए एंड सब्सक्राइब कीजिए, और कमेंट में ज़रूर लिखिए radhe radhe.